साठ साल पुराने नागरिकता कानून को बदलने के लिए नरेंद्र मोदी सरकार ने पूरी तैयारी कर ली है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज लोकसभा में नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 पेश करने वाले हैं और इसी को लेकर बीजेपी ने अपने सांसदों को तीन दिनों के लिए व्हिप जारी किया है। ज़ाहिर है कि अगर ये बिल कानून बन जाता है तो पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश में धार्मिक उत्पीड़न की वजह से वहाँ से भागकर आए हिंदू, ईसाई, सिख, पारसी, जैन और बौद्ध धर्म को मानने वाले लोगों को CAB के तहत भारत की नागरिकता दी जाएगी। हालाँकि assam में इस बिल को लेकर प्रदर्शन किया जा रहा है तो वहीं विपक्ष भी इस बिल का पुरजोर विरोध करने में लगा हुआ है। मुसलमानों को नागरिकता नहीं, नागरिकता संशोधन बिल ने भारत में एक बार फिर से पहचान की बहस छेड़ दी है। राजनीतिक रूप से संवेदनशील इस विधेयक को लेकर विपक्ष की तरफ़ से विरोध के स्वर जो है वो लगातार उठ रहे हैं और विपक्ष ने यह भी साफ़ कर दिया है कि जैसे ही सदन में इस बिल को पेश किया जाएगा वो इसका विरोध करेंगे। दरअसल इस बिल के प्रावधान के मुताबिक पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश से आने वाले मुसलमानों को भारत की नागरिकता नहीं दी जाएगी। कांग्रेस समेत कई पार्टियाँ इसी आधार पर बिल का जो है वो विरोध कर रही हैं। बिल के समर्थन में शिवसेना, एनडीए की सहयोगी रही शिवसेना जो अब कांग्रेस और एनसीपी के साथ मिलकर महाराष्ट्र में सरकार चला रही है और इसी बिल का समर्थन करेगी, जबकि कांग्रेस, एनसीपी और कुछ विपक्षी पार्टियाँ इस बिल का विरोध करेंगे। तो विपक्षी पार्टियों का कहना है कि धर्म के आधार पर देश को बांटने की कोशिश की जा रही है, जबकि शिवसेना के संजय राउत का यह कहना कि महाराष्ट्र में सरकार अपनी जगह और देश के प्रति कमिटमेंट एक जगह है, इसलिए हम लोग इस बिल का समर्थन करेंगे। तो आज जिस तरह से नागरिकता संशोधन बिल सदन पर पेश किया जाएगा, उसके चलते जो विपक्ष दल हैं वो विरोध करने की बात कर रहे हैं, लेकिन लगातार जो मोदी सरकार है वो इस बिल को पास करने की, आगे बढ़ने की ठान ली है।